कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का विश्वसनीय चैनल prime TV. चलिए दिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। अलीगढ़ सर्किट हाउस में उत्तर प्रदेश सरकार के राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री देवेंद्र शर्मा ने मीडिया से बातचीत की। इस दौरान उन्होंने कहा कि समाज को नशा मुक्त बनाने के लिए सरकार ने एक युद्ध नशे के विरुद्ध अभियान चलाया है, जिसमें समाज की भी सहभागिता बेहद जरूरी है। जब कोई काम घर से निकलकर अपने स्तर से किया जाता है तभी वो आगे जाकर समाज में अच्छे परिणाम दिखाता है।
कि छोटे बच्चे जो नशा कर रहे हैं उसके लिए एक युद्ध नशे के विरुद्ध एक अभियान प्रारंभ कर किया है। उसमें जन जागरूकता अभियान हमारा रहेगा, क्योंकि समाज का भी इसमें सहयोग अवश्य चाहिए और इसके लिए जब तक समाज खड़ा नहीं हो, समाज अपने अपने बच्चों को संभालने का काम हम नहीं करेंगे, क्योंकि कुछ लोग अवैध धन कमाने की लिप्सा से इस तरह के कारोबार में आते हैं। अभी देखा गया कि लखनऊ में अभी आशियाना में कुछ बच्चा चोर गैंग पकड़ा गया था। वहाँ पर निकल के आया कि बच्चों की जब बच्चे मिसिंग हो जाते हैं, एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश भेज दिए जाते हैं, उन बच्चों के हाथ पैर तोड़कर ये भीख मंगवाने का काम करते हैं, उन बच्चों को नशा देने का काम करते हैं। तो ऐसे लोगों को भी।
खबर उन्नाव से है, जहां अतिक्रमण हटाने गए जे सी बी का पूर्व से भाजपा विधायक अनिल सिंह ने विरोध किया है। वहीं पी डब्ल्यू डी ने दो दिन के अंदर अतिक्रमण हटाने का अल्टीमेटम भी पहले दिया था और फिर जब अतिक्रमण नहीं हटाया गया तो प्रशासन की टीम अतिक्रमण हटाने पहुंची, जिस पर भाजपा विधायक ने प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए और कहा कि सरकार की मानसिकता के खिलाफ अब अधिकारी काम कर रहे हैं। सरकार का आदेश है कि गरीब कमजोर को प्रताड़ित नहीं किया जाए, उसके बावजूद आज उन्नाव में अधिकारियों द्वारा गरीबों को परेशान किया जा रहा है। तो वहीं आपको बताते चले कि योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल में लगातार अवैध अतिक्रमण के खिलाफ बुलडोजर चलता हुआ नजर आ रहा है। ऐसी ही एक कार्रवाई उन्नाव में भी की जानी थी। वहीं अब अतिक्रमण के खिलाफ भाजपा के विधायक ने विरोध किया है कि जो अधिकारी हैं वो भाजपा सरकार की नीतियों के विरुद्ध काम कर रहे हैं और गरीब जनता को प्रताड़ित और परेशान कर रहे हैं।
तो खबर उन्नाव से सामने आई है, जहां अतिक्रमण के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा था, जिसका भाजपा विधायक ने कड़ा विरोध किया है। तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं किस तरह विधायक द्वारा इस अभियान का कड़ा विरोध किया जा रहा है, क्योंकि विधायक का आरोप है कि जो भी अधिकारी ये कार्रवाई कर रहे हैं वो भाजपा की नीतियों के खिलाफ जाकर इस कार्रवाई को अंजाम दे रहे हैं और गरीब तबके को प्रताड़ित कर रहे हैं। खबर संभल से है, जहां कलेक्ट्रेट सभागार बहजोई में जिलाधिकारी मनीष बंसल की अध्यक्षता में पंचायती राज विभाग की समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें सामुदायिक शौचालय, पंचायत घर, व्यक्तिगत शौचालय, ओ डी एफ कार्य को लेकर चर्चा की गई। साथ ही डी एम ने अधिकारियों को सख्त निर्देश देते हुए कहा कि सभी ए डी ओ पंचायत एक महीने के अंदर व्यक्तिगत शौचालय का सत्यापन रिपोर्ट सौंपे। साथ ही मानसून आने से पहले सभी ग्राम पंचायत का ड्रेनेज प्लान भी बनाया जाए। चंदौली तहसील में पूर्ण समाधान दिवस का आयोजन किया गया। वही आयोजन डी एम बंसल की अध्यक्षता में हुआ, जहां पर डी एम के साथ साथ पुलिस अधीक्षक संभल और जिला स्तरीय अधिकारी भी मौजूद रहे, जहां पर भारी संख्या में फरियादी अपनी फरियाद लेकर पहुंचे। जिलाधिकारी मनीष बंसल ने फरियादियों की समस्या को सुना और अधिकारियों को शिकायतों के निस्तारण को लेकर भी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। तो आपको बताते चले कि योगी सरकार अपने दूसरे कार्यकाल में लगातार पूरी तरह से एक्टिव नजर आ रही है, तो वहीं अब अधिकारी भी जमीनी स्तर पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में संभल के डी एम ने संपूर्ण समाधान दिवस का आयोजन करने के साथ ही इस दौरान जो फरियादी हैं उनकी समस्याओं को सुनते हुए अधिकारियों को उनकी शिकायतों के निस्तारण को लेकर भी आदेश दिए हैं।
प्रथमतः चकबंदी विभाग से संबंधित है। चकबंदी विभाग के अंतर्गत यहाँ पर कई गांव चकबंदी में हैं जिनके कब्जे समय पर ना मिलना या फिर चकबंदी में एस ओ सी डी डी सी की पोस्टिंग ना होने के कारण कुछ मामले लंबित रह जाना, इसके संबंध में किसानों ने शिकायत करी है। शासन को इस संबंध में पत्र लिखकर हम लोग कहेंगे कि डी डी सी की अगर पोस्टिंग हो सके तो हो जाए। और वर्तमान में A D M F R के पास चार्ज है, उनको भी मेरे द्वारा निर्देशित किया गया है कि अगर किसानों से संबंधित कोई भी मामला है तो उसको तत्परता से सुलझाया जाए। दूसरा, बिजली से संबंधित काफ़ी शिकायतें हैं। वर्तमान में हमारे समस्त बिजली कर्मी, समस्त x E N, S D Os, J E जो हैं लगातार फील्ड में बने हुए हैं ताकि बिजली की निर्बाध।
उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यूपी में फ्री टैबलेट और स्मार्टफोन योजना का शुभारंभ किया गया है। इस योजना के माध्यम से प्रदेश के छात्रों को टैबलेट और स्मार्टफोन मुफ्त में मुहैया कराए जाने की शुरुआत हुई है। पात्र छात्र और छात्राओं को स्वरोजगार के क्षेत्र में मुफ्त मोबाइल और टैबलेट वितरण जिलाधिकारी गाजीपुर मंगल प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में किया गया। आपको बता दें कि डी एम की अध्यक्षता में दो सौ अड़तीस छात्र छात्राओं को टैबलेट और पाँच सौ पैंसठ स्मार्टफोन बांटे गए।
सर उपयोगी तो बहुत है, वैसे हम लोग के पास स्मार्टफोन है, अपना यूज कर लेते हैं जितनी ज़रूरत होती है, लेकिन ये मिल गया तो अच्छी बात है।
इसका चयन कैसे हुआ?
हम लोग जिस कॉलेज में पढ़ते हैं उस कॉलेज के हिसाब से हम लोग का चयन हुआ था ना।
क्या पढ़ती हैं आप?
एम ए सेकेंड ईयर है हम लोग का।
तो अभी अपनी पढ़ाई में के साथ इस जो डिवाइस मिली है, इसके लिए कुछ निर्देश भी मिले हैं आपको कि क्या करना है इसके साथ?
हाँ, निर्देश यही मिला है, इसका यूज करना, मिसयूज नहीं करना है। और इतने बड़े हो गए तो इतना तो पता ही है कि यूज ही करेंगे, मिसयूज तो करेंगे नहीं।
प्रदेश और जनपद के युवाओं को तकनीकी रूप से सशक्त बनाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ये योजना चलाई गई है और इसके तहत आज यहाँ जनपद में सभी छात्र छात्राओं को जो ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के हैं उनको टैबलेट्स और स्मार्टफोन का वितरण माननीय सदस्य विधान परिषद जी के कर कमलों से कराया गया है। आज प्रदेश जनपद की सातों विधानसभाओं में उनसठ विद्यालयों में ये कार्यक्रम आयोजित हो रहा है। हमारे जनपद के सभी माननीय जनप्रतिनिधिगणों से अनुरोध के पश्चात उनके द्वारा समय दिया गया और उनकी उपस्थिति में उनके कर कमलों से वितरण ये हो रहा है। आज करीब साढ़े चार हज़ार स्मार्ट डिवाइसेस का हम डिस्ट्रीब्यूशन।
गाजियाबाद के सिहानी गेट थाना क्षेत्र का वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जो सुशीला देवी इंटर कॉलेज के बाहर का बताया जा रहा है। और वीडियो में एक लड़का कॉलेज की छात्राओं के सामने ही स्टंटबाजी करता नजर आ रहा है। और अब इस वीडियो के सामने आने पर पुलिस ने ट्वीट करते हुए कहा कि मामले की जांच की जा रही है। साथ ही आपको बता दें कि योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल में महिलाओं की सुरक्षा और मनचलों को सबक सिखाने के लिए एंटी रोमियो टीम का गठन भी किया गया है, लेकिन आज भी कुछ मनचलों के हौसले उतने ही बुलंद नजर आ रहे हैं। कहते हैं कि सौ दिन चोर का एक दिन साहूकार का, ऐसा ही कुछ मामला गाजियाबाद से सामने आया है, जहां एक मोबाइल दुकानदार सत्येंद्र गिरी की दुकान से बीते तीन महीने से मोबाइल चोरी हो रहे थे, जिसका खुलासा करने के लिए दुकानदार ने अपनी दुकान में सी सी टी वी कैमरा लगवाया और आखिरकार उसकी ये मेहनत रंग लाई, जिसमें चोर कैमरा जिसमें चोर चोरी करता हुआ कैमरे में देखा गया। जिसके बाद दुकानदार ने चोर को पकड़कर उससे पूछताछ की तो चोर ने मोबाइल चोरी करने की बात को कबूलते हुए पिछले तीन महीने में चोरी किए गए दस मोबाइल की बात कबूली है, जिसके बाद पीड़ित दुकानदार आरोपी चोर को पुलिस के हवाले सौंप दिया है।
मामला यह है कि सर साढ़े बारह बजे मैं लंच कर रहा था। उस टाइम जो है हमारे यहाँ से जो है मोबाइल जो है काउंटर से गायब मिला। फिर हमने सी सी टी वी फुटेज खंगाला तो उसमें जो है संदिग्ध पकड़ा गया जो है जो कि बगल के ही पड़ोस के ही मछली मंडी में रहता है। अब पिछले तीन महीने से हमारे यहाँ चोरियाँ हो रही थी, जिसके मद्देनज़र हमने जो है सी सी टी वी कैमरे का बंदोबस्त किया, पता नहीं चल पा रहा था। पिछले संडे को भी हमारा जो है दो मोबाइल जो है बरामद जो है चोरी हो गया था।
इससे मोबाइल भी बरामद हो गई, पुलिस आई थी, मोबाइल भी बरामद हो गई सर। और उसने पिछले मोबाइलों को भी कबूल किया कि हम यहाँ से पिछले दस मोबाइल।
मामला अलीगढ़ के थाना टप्पल क्षेत्र के हमीदपुर गांव का है, जहां नवजात भ्रूण हत्या का मामला सामने आया है। नाले में पांच माह का नवजात भ्रूण का शव मिला है। आपको बता दें कि एक महिला को नाले में भ्रूण फेंकते हुए भी देखा गया है। वहीं टप्पल थाने की पुलिस तथ्यों को छुपाकर मामला रफा दफा करने की कोशिश कर रही है। वहीं कार्रवाई नहीं होने पर लोगों ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और लोगों को कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है।
जेवर से आ रहे थे तो एक लड़की जो बबीता नाम है उसने कूड़ा डाला, हमने उसे टोक दिया कि क्या डाल रही, उसने बोला कि खरबूजे के बीज है पन्नी के अंदर। तो हमने बोला ये कोई नाला थोड़ी ना जो यहाँ ये बंद हो जाएगा, कौन साफ करेगा, कि हम खरबूजे के बीज हैं अब डाल दिए, अब नहीं डालेंगे। तो कल की तो बात गई, आज वो नाला साफ कर रहे थे तो उसमें पन्नी में जैसे देखा तो।
खबर औरैया के एरवा कटरा थाना के ग्राम मन्ना कोला से है, जहां दबंगों के हौसले इस कदर बुलंद हो चुके हैं कि दबंगों ने एक परिवार के घर के बाहर आग लगा दी, जिसने गाय और भैंसों को अपनी चपेट में ले लिया और अन्य दो लोग भी इसमें गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं जब पीड़ित ने इसका विरोध किया तो दबंगों ने पीड़ितों पर ही जमकर ईंट पत्थर बरसाए, जबकि इस वीडियो के वायरल होने पर पुलिस ने तुरंत एक्शन लेते हुए एक युवक को गिरफ्तार कर लिया है, जिसके कब्जे से एक तमंचा और दो जिंदा कारतूस भी बरामद किए गए हैं।
अरे सर, घर पे कोई नहीं था, ये लोग बाहर से आए हैं, आग लगाए, तमंचा से फायर किए।
कौन लोग थे?
रीवू, राहुल, अंकुश, प्रताप, मेहताब, नत्थू, कल्लू,
कहाँ के निवासी हैं वो लोग?
ये मन्ना कोला घर के परिवार के हैं लोग।
हाँ, फिर क्या हुआ?
तो मारपीट किए, गाय भैंस को जला दिए, आग लगा दिए छप्पर में।
गाय भैंस भी आपकी जल गई।
हाँ, गाय भैंस भी जल गई।
भारतीय पत्रकार एकता मंच की बैठक कुशीनगर स्थित होटल में आयोजित की गई, जहां समारोह में पत्रकार और संगठन के उत्थान, विकास और मजबूती को लेकर चर्चा हुई और पत्रकारों पर हो रहे अत्याचार और शोषण पर चर्चा करते हुए एकजुट होकर कार्य करने की भी इस दौरान पत्रकारों को शपथ दिलाई गई। समाज को दिशा देने वाले प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकारों को शॉल उड़ाकर और भगवान बुद्ध की स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश और प्रदेश की बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।